different types के plates कैसे हम अपने skirt में draw कर सकते हैं आज हम वो जानेंगे so hey friends welcome back to prayer fashion artist studio I hope you all are doing well so first we will see box plate skirt सबसे पहले हम box plate skirt के बारे में जानेंगे कि हम कैसे draw कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले curve line draw किया सबसे पहले आपको यह देखना है कि यहाँ out के side और in के side line draw करने होते हैं तो चलिए अब मूफ करते हैं इंवर्टे इसकर्ट की तरफ यह काइंड ओफ बॉक्स प्लेट ही है कि और यह इसकर्ट बेसिकली स्कूल में पहने जाते हैं और आप देख सकते हैं यह same as it is हम draw करेंगे जैसे कि हमने box plate में draw किया था बट यहाँ पे थोड़े से changes हैं like जब हम यहाँ पे box plate में top से ही lines को means attach नहीं करते बट यहाँ पे हम attach करेंगे आप चाहें तो आप केतने इंच का gap रखते हैं lines में that's totally up to you now we are moving to knife skirt knife skirt नाम से ही पदा चलता है कि इसके जो plates के edges हैं वो knife की तरह साप होते हैं और वो मैंने यहाँ पर दिखाया आप किस तरीके से draw कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीकों से आप करें आप करेंगे नौव वी विल सी किक प्लेट से skirt किक प्लेट से skirt में आप चाहे तो box plate डाल सकते हैं चाहे double box plate डाल सकते हैं और यह skirt उपर से fitted और क्योंकि यहाँ पर हम कट लगाएंगे मेंस यहाँ पर हम box plate डालेंगे जिसके विजह से वह bottom से थोड़े लूज होते हैं क्योंकि आप जब skirt wear करते हैं तो एकदम से fitted नहीं बहान सकते हैं और यह office wear look डेता है तो यह हो गए आपके kick plate skirt now we are moving to fluted skirt fluted skirt the kind of you can say fish skirt यह fish skirt की तरह दिखते हैं क्योंकि यह उपर से fitted होते हैं और bottom के side extra fabric होने की वजह से इसमें folds create होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर draw करके दिखा रही हूँ अब ही मैं यहाँ पर आगे आपको दिखाऊंगी shadow create करके ताकि आपको easily समझ में आ सके की skirt में shadow कैसे create कर सकते हैं अब हुआ हैं अब हुआ हैं झाल झाल तो friends अगर आपको मेरी टिटोरियल अच्छे लगते हैं तो please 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 hit the like button share to your friends and if you are new then please subscribe to my channel and don't forget to press the notification bell icon and tutorial के regarding आपके पास कोई भी suggestions and queries हो तो please मुझे मुझे कमें बताएं ताकि मैं आपके एकॉर्डिंग टिटोरियल ला सकते हैं till then take care bye bye see you soon with the new tutorial thank you so much for watching